नमस्कार। राष्ट्रवादी पत्रकार सुदेश_गौड़ के यूट्यूब चैनल पे आप सबका हार्दिक स्वागत है। आप मेरा चैनल निरंतर देख रहे हैं, इसके लिए सभी का आभार। जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक लाइक नहीं किया है, कृपया लाइक कर हमारा उत्साहवर्धन करें, सब्सक्राइब करें और मित्रों के साथ शेयर करें। आज का विषय है सम्राट अशोक की जयंती। भारतीय प्रशासनिक कैलेंडर आप देखेंगे तो उसमें अनेक जयंतियाँ, अनेक छुट्टियाँ वर्णित की जाती हैं उसमें, पर कहीं भी सम्राट अशोक की जयंती का जिक्र तक नहीं है। अपने गौरवशाली इतिहास से हम आखिर इतना दूर अपने को क्यों रखते हैं? सम्राट अशोक के बारे में अगर कहा जाए कि वो एक ऐसे सम्राट थे जिनका साम्राज्य संपूर्ण भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश के अधिकांश भूभाग पर था। यह विशाल साम्राज्य उस समय तक से आज तक का सबसे बड़ा भारतीय साम्राज्य रहा है। चक्रवर्ती सम्राट सम्राट अशोक विश्व के सभी महान एवं शक्तिशाली सम्राटों एवं राजाओं की पंक्तियों में हमेशा शीर्ष स्थान पर ही रहे हैं। सम्राट अशोक ही भारत के सबसे शक्तिशाली एवं महान सम्राट हैं। सम्राट अशोक को चक्रवर्ती सम्राट अशोक कहा जाता है, जिसका अर्थ है सम्राटों के सम्राट, और यह स्थान भारत में केवल सम्राट अशोक को मिला है। ईसा पूर्व तीन हजार तीन सौ चार में जन्मे सम्राट अशोक की जन्म जयंती इस देश में क्यों नहीं मनाई जाती है? जब इस बारे में रिसर्च कर रहा था तो पता चला कि हमारे सम्राट अशोक को सिर्फ बिहार तक सीमित कर रखा है। बिहार में चक्रवर्ती सम्राट की जयंती आठ अप्रैल को मनाई जाती है। अभी ये आयोजन भी पिछले साल से ही चालू हुआ है और उस वो वहाँ पर भी ये आयोजन राजनीतिक खींचतान का हिस्सा बन गया है, क्योंकि भाजपा ने अलग जयंती मनाई थी और जदयू ने अलग इसका आयोजन किया था। जिस सम्राट के नाम के साथ संसार भर के इतिहासकार महान शब्द लगाते हैं, जिस चक्रवर्ती सम्राट का राज चिन्ह अशोक चक्र भारतीय अपने ध्वज में लगाते हैं, जिस चक्रवर्ती सम्राट का राजचिन्ह चार मुखी शेर को भारतीय राष्ट्रीय प्रतीक मानकर सरकार चलाते हैं और सत्यमेव जय को अपनाया है, जिस देश में सेना का सबसे बड़ा युद्ध सम्मान चक्रवर्ती सम्राट अशोक के नाम पर अशोक चक्र दिया जाता है। जिस सम्राट से पहले या बाद में कभी कोई ऐसा राजा या सम्राट नहीं हुआ जिसने अखंड भारत जितने बड़े भूभाग पर एक छत्र राज किया हो। चक्रवर्ती सम्राट के ही समय में पहली बार तेईस विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई थी, जिसमें तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला, कंधार आदि विश्वविद्यालय प्रमुख थे। इन्हीं विश्वविद्यालयों में विदेश से छात्र उच्च शिक्षा पाने भारत आया करते थे। जिस सम्राट अशोक के शासनकाल को विश्व के बुद्धिजीवी और इतिहासकार भारतीय इतिहास का सबसे स्वर्णिम काल मानते हैं, जिस चक्रवर्ती सम्राट अशोक के शासनकाल में भारत विश्व गुरु था, सोने की चिड़िया था, जनता खुशहाल और भेदभाव रहित जीवन यापन कर रही थी। ऐसे महान सम्राट अशोक, जिनकी जयंती उनके अपने पूरे देश भारत में सम्मान व गौरव के साथ क्यों नहीं मनाई जाती है, ये एक बड़ा सवाल है। हमें ये जयंती मनानी चाहिए। हम अपना ही इतिहास भुला बैठे हैं और जो जानते हैं वो न जाने क्यों नहीं मनाना चाहते हैं। जो जीता वही चंद्रगुप्त ना होकर उस मुहावरे को रचा गया, जो जीता वही सिकंदर। ये कैसे संभव हो सकता है, जबकि ये बात सभी जानते हैं कि सिकंदर की सेना ने चंद्रगुप्त मौर्य के प्रभाव को देखते हुए ही लड़ने से मना कर दिया गया था और बहुत ही बुरी तरह उनका मनोबल टूट गया था, जिसके कारण तथाकथित महान सिकंदर को वापस जाना पड़ा था। आइए हम सब मिलकर इस ऐतिहासिक भूल को सुधार करने के लिए नीति निर्माताओं, शासन और सरकारों को याद दिलाएँ कि आने वाली पीढ़ी को यदि हम अपने गौरवशाली अतीत से वाकिफ कराएँगे तो निश्चित ही उनका भविष्य उज्जवल, समृद्ध और सम्मानित होगा। जय हिंद, जय भारत।